नमस्कार ओम साई राम साई समर्चक्ती चानल में सवी साई भकतों का स्वागते हमारा देश भारत सदियों से विश्व गुरु कहा जाता है यहां की दर्दी पर अनेक महान संतों ने समय समय पर जल्म लिया और जीवन जीने का उपदेश दिया की किस प्रकार सत्ती की राह पर चलते हुए लोगों की भलाई करते हुए अमरत्व का मार्ग प्राप्त किया जा सकता है इसी कड़ी में हमारे देश की धर्दी पर महान संत शीडी के साई भाबा ने भी जल्म लिया था और फिर अपने सत्कर्मों से लोगों को सच्ची जीवन जीने और मानवता का संदेश दिया था जिसके कारण शीडी के साई भाबा को लोग भगवान भी मानते हैं और उने भगवान के रूप में भी पूजा जाता है साई भाबा ने धर्म से परे लोगों को उपर उटकर जीवन जीने का उपड़ेश दिया था और उनका मानना था कि इश्वर अल्ला सभी एक है जिसे अकसर वे कहा भी करते थे अर्थत साई भाबा को मानने वाले सभी धर्म की लोग है जिसके कारण वे सभी के लिए पूजने थे साई भाबा के द्वारा कहे गए साई भाबा के अनमोल विचार हम सभी के लिए जीवन जीने की सची राह दिखाते है तो चलिए साई बाबा के इन अन्मोल विचार को जानते हैं मैं तो निराकार भी हूँ और हर जग़ भी हूँ जब मेरा भक्त गिरने वाला होने की स्थिति में होता है तो मैं सबसे पहले हाथ बढ़ा कर सहारा देने वाला हूँ मैं अपने भक्तों का दास हूँ जो लोग वासना के अधिन होते हैं उनके लिए मुक्ति का मार्ग असंभव है मेरे लिए सबी एक समान है मेरा कार्य लोगों को आशिश और अशिर्वात देना है हमेशा मेरे शरन में रहो मैं सबी परिस्तितिया संबाल लूँगा जो मुझे चाते है उनके पर मेरी सदक रुपा बनी रहती है हमारा यही करतवे है लोगों के प्रती अच्छा बरताव करना जो की परियाप्त है मैं अपने भक्तों का कभी भी अहित नहीं होने देता हूँ ओम सैराम